शिक्षा को हाईटेक बनाने की कवायद देश प्रदेश में तेजी के साथ जारी है। स्कूलों के भवनों को सुंदर बनाया जा रहा है ताकि ग्रामीण इलाकों में बच्चे और उनके अभिभावक आकर्षित होकर स्कूलों में बच्चों को पढ़ाएं और देश का भविष्य उज्जवल हो सके। लेकिन हकीकत क्या यही है जो आप सुन रहे हैं? हाँ, हो सकता है आपके आसपास स्कूलों में बच्चों को सारी सुविधाएं मिल रही हो, लेकिन सोशल मीडिया ऐसे वीडियो से भरा पड़ा है जहां बच्चे कभी नीचे जमीन पर बैठकर पढ़ रहे हैं, कहीं झाड़ू लगा रहे हैं, तो कहीं स्कूल परिसर में भरे पानी को पार कर पढ़ने पर मजबूर हैं। आज हम आपको एक ऐसा ही वीडियो दिखाने जा रहे हैं जहां बच्चों में पढ़ने का जज्बा है, लेकिन प्रशासनिक लापरवाही देखिए, बच्चों को पानी में डूब कर जाना पड़ रहा है। चलिए पूरा मामला आपको बताते हैं। ये तस्वीरें सामने आई है झांसी से, जहां इन दिनों बांधों से लेकर नदियां, तालाब सब बढ़ते जलस्तर से उफनाए हुए हैं। खासतौर से बेतवा नदी और छोटी नदियां बांधों से छोड़े जाने वाले पानी के चलते डरावने अंदाज में बह रही हैं। नदियों, बांधों में आए पानी के सैलाब की परवाह किए बिना जिले के कई ऐसे इलाके हैं जहां माता-पिता अपने बच्चों को पढ़ने के लिए नाव का सहारा लेकर अपने बच्चों की जान जोखिम में डालकर उनको बैठाकर स्कूल भेजने को मजबूर हैं। पड़ताल में मौरानीपुर तहसील के बुढ़ाई गांव में कुछ इस तरह की बेबसी, लाचारी बच्चों के माता-पिता में दिखी। बुढ़ाई गांव के रहने वाले ग्रामीणों का कहना है कि गांव से स्कूल जाने के लिए मात्र एक ही रास्ता है और उस पर पानी भरा हुआ है। अब ऐसे में जिला प्रशासन के स्तर से एक सकरी सी नाव ग्रामीणों को मुहैया करा दी गई है।
अब कोई रास्ता ही नहीं है, सो नाव में जाते सुबह डगमगाते, हवा चलन लगत तो नाव में डगमगा, बच्चा घबराते हैं।
अच्छा, ये नाव किसके माध्यम से भेजी गई यहाँ?
अब जो तो पता नहीं है, SDM के माध्यम से भेजे जाए कि
अच्छा, रास्ता नहीं है और
और कोई रास्ता ही नहीं है सर।
बच्चे कहाँ पढ़ते हैं?
बच्चे पढ़ते हैं, स्कूल में पढ़ते हैं, सरकारी में, सुबह आने जाने में दिक्कत होती है।
साथ ही 5000 रुपए महीने पर एक नाव पर एक नाविक को भी तैनात कर दिया गया है।
कहाँ से?
रोज 8 बजे से 8 बजे रात तक, और कभी कभी को 10 बज जाते हैं।
अच्छा। अच्छा जी, किसके लिए लगाई गई नाव?
वो आते आदमी बच्चा निकालने के लाने।
अच्छा, इससे रास्ता नहीं है क्या दूसरे?
नहीं, कोनो रास्ता नहीं है, यही रास्ता है।
कौन सा गांव है ये?
बुढ़ाई।
बुराई। अच्छा, आपको कितने रुपए मिलते हैं?
5000 महीना के।
5000 रुपये महीना।
ग्रामीणों का ये भी कहना है कि इतनी छोटी नाव में बैठने वाले स्कूली बच्चों के डूबने का खतरा हमेशा बना रहता है और कुछ दिन पहले सकरी नाव गहरे तालाब में डूब भी गई थी। गनीमत ये रही कि समय रहते लोगों को डूबने से बचा लिया गया। वहीं मजबूरी में नाव में बैठकर पढ़ने के लिए जान जोखिम में डालने वाले नौनिहालों का कहना है कि उनके स्कूल तक जाने के लिए एक छोटी कश्ती ही अंतिम सहारा है, जिसमें बैठना किसी बड़े जोखिम से कम नहीं है। छोटी नाव से स्कूल जाने और स्कूल से वापस घर जाते समय बहुत डर लगता है, कहीं नाव पलट ना जाए।
क्या नाम बेटा आपको?
अनी।
कौन गांव की हैं आप?
बड़ाई।
थोड़ा। अच्छा, कितने में पढ़ती हैं आप?
2 में।
2 में। कौन से स्कूल में पढ़ते हैं?
सेकाई।
सैका स्कूल में। अच्छा ये बताइए, आप नाव से आई हो स्कूल पढ़ने, डेली ना आती?
हाँ।
अच्छा, डर नहीं लगता नाव में बैठने से?
हाँ।
अच्छा, डेली ना स्कूल आना पड़ता है? कक्षा कौन सी है?
4।
4। अच्छा ये कौन सी स्कूल में पढ़ती हैं आप?
सेकाई।
सैका स्कूल में। अच्छा ये बताइए, अभी आप नाव से आई हो, डेली ना आती नाव से?
हाँ।
डर नहीं लगता?
हाँ।
लगता है। अच्छा, स्कूल पढ़ना पड़ता नहीं?
हाँ।
अच्छा, अभी आप कहाँ आई हो, स्कूल में?
हाँ।
सुनिए छोटे छोटे ननिहालों का क्या कुछ कहना है। वहीं इस गांव के प्रधान का कहना है कि पिछले कई दशक से इस गांव में हर साल मानसून के सीजन में पानी गांव को घेर लेता है, जिसके चलते गांव के पास बने तालाब और आसपास की नदियां उफान पर आ जाती हैं, जिसमें गांव से बाहर निकलने के लिए सिर्फ एक ही रास्ता बचता है। कई बार जिला प्रशासन से भी अपील की गई है, लेकिन हर बार इसे नजरअंदाज किया गया।
मैं ये चाहता हूँ कि फेज़ 1 से फेज़ 2 तक जो लिंक रोड है उस रोड को बनवा दिया जाए। जो तालाब है, नाला पड़ता है, उस पर कोई पुल या पुलिया बनवा दिया जाए, जिससे कि बच्चों को, बुजुर्गों को, ग्रामीणों को निकलने में सुविधा हो सके।
वहीं जिला प्रशासन की तरफ से पानी से घिरे हुए गांव से बच्चों को पढ़ने के लिए या फिर ग्रामीणों को गांव से कहीं जाने के लिए महज एक संकरी सी नाव देकर जिला प्रशासन ने अपने काम को यहीं खत्म कर दिया। फिलहाल बुराई गांव के ग्रामीणों से लेकर बच्चे और ग्राम प्रधान जिला प्रशासन से छोटी सी नाव में बैठकर गहरे तालाब नदी को पार करने की मजबूरी से निजात दिलाने की अपील करते हैं। लेकिन क्या उज्जवल भविष्य नौनिहालों को देने का दम भरने वाले इस ओर कोई कदम उठाएंगे, ये अपने आप में बड़ा सवाल है।